Hello friends, welcome to my YouTube channel the Educab पर। फ्रेंड्स, Mp patwari की अब तक जितनी भी शिफ्ट हुई हैं उन सभी शिफ्ट में जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ में संभावित क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो क्वेश्चन भी हम करने वाले हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, इससे आपको एक हिंट मिलेगी कि कौन कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। साथ में अगर एग्जामिनर इन क्वेश्चंस को रिपीट करता है तो आप उन क्वेश्चंस को ईजिली कर लेंगे क्योंकि आपको ये क्वेश्चन पता होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था उज्ज्वला योजना किसके द्वारा शुरू की गई? तो उज्ज्वला योजना किसके द्वारा शुरू की गई? पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैश मेमोरी कितने टाइप की होती है? तो दो प्रकार की होती है कैश मेमोरी, दो टाइप की। अगला क्वेश्चन है, सबसे बड़ा कंप्यूटर किस पीढ़ी का है? कंप्यूटर पहली पीढ़ी का कंप्यूटर सबसे बड़ा कंप्यूटर है पहली पीढ़ी का। उसके बाद हर पीढ़ी में कंप्यूटर का साइज छोटा होता गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है पक्षियों के अध्ययन को, ऑर्निथोलॉजी। अगला क्वेश्चन है, सबसे बड़ा इनपुट डिवाइस किस पीढ़ी में बनाया गया था? सबसे पहला इनपुट डिवाइस किस पीढ़ी में बनाया गया था? तो दूसरी पीढ़ी में बनाया गया था सबसे पहला इनपुट डिवाइस, दूसरी पीढ़ी में। अगला क्वेश्चन, कश्मीरी लोगों की आजीविका का मुख्य साधन क्या है? तो पर्यटन से सबसे ज़्यादा कमाई होती है कश्मीरी लोगों की, इनकी मुख्य आजीविका का साधन है पर्यटन। अगला क्वेश्चन, वन्य प्राणी संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया था? तो नौ सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर में पारित किया गया था वन्य प्राणी संरक्षण अधिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो हॉकी है भारत का राष्ट्रीय खेल, लेकिन ये ऑफिशियली तौर पर नहीं है, ऑफिशियली तौर पर यह भारत का राष्ट्रीय खेल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूषित पानी को पीने से कौन सी बीमारी होती है? तो दूषित पानी पीने से कौन सी बीमारी होती है? हैजा और टाइफाइड बुखार, ये बीमारियां होती हैं दूषित पानी पीने से। ये क्वेश्चन फ्रेंड्स आपके एग्जाम में पूछा गया था, इनमें से कोई एक ऑप्शन दिया गया था जो करेक्ट था। अगला क्वेश्चन, किस वैज्ञानिक ने माउस की खोज की थी? तो माउस की खोज किसने की थी? डगलस कार्ल एंजेलबर्ट ने की थी माउस की खोज। अगला क्वेश्चन, उज्जैन किस नदी किनारे बसा हुआ है? सिप्रा नदी किनारे बसा हुआ है उज्जैन, सिप्रा नदी के किनारे। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में आदिवासी जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो इक्कीस पॉइंट एक प्रतिशत है, इक्कीस पॉइंट एक प्रतिशत है आदिवासी जनसंख्या का प्रतिशत मध्य प्रदेश में दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान में संशोधन किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया जाता है? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ एक के अंतर्गत किया जाता है संविधान में संशोधन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी? तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को दी गई थी भगत सिंह को फांसी, तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को। अगला क्वेश्चन, सिंधिया साम्राज्य के समय ग्वालियर राजधानी कब बनाई गई थी? तो अठारह सौ दस में बनाई गई थी, अठारह सौ दस में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौर्य, यहाँ पर वंश होगा, मौर्य वंश किसके बाद समाप्त हो गया था? तो मौर्य वंश किसके बाद समाप्त हो गया था? बृहद्रथ के बाद समाप्त हो गया था, क्योंकि बृहद्रथ मौर्य वंश का अंतिम शासक था। अगला क्वेश्चन, भारत के वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? यह क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा गया था। तो राजीव कुमार हैं वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त और ये पच्चीसवें मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं, पच्चीसवें। अगला क्वेश्चन, न्यायमूर्ति शरद अरविंद बोबड़े मध्य प्रदेश के कौन से नंबर के मुख्य न्यायाधीश थे? तो ये इक्कीसवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश थे। शरद अरविंद बोबड़े इक्कीसवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश थे मध्य प्रदेश के। अगला क्वेश्चन, जय विलास महल कहाँ पर स्थित है? ग्वालियर में स्थित है जय विलास महल, ग्वालियर में। अगला क्वेश्चन, वर्षा वर्मन को एकलव्य पुरस्कार कब मिला था? दो हज़ार तेरह में मिला था इन्हें वर्षा वर्मन को एकलव्य पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोरी अभ्यारण्य कब स्थापित किया गया था? तो अठारह सौ पैंसठ में स्थापित किया गया था बोरी अभ्यारण्य, अठारह सौ पैंसठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी के चावल के साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? लोथल से मिलते हैं। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा गया था, सिंधु घाटी से क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुआयामी गरीबी सूचकांक में कौन सा राज्य पहले नंबर पर है? तो बिहार राज्य इसमें पहले नंबर पर है। बहुआयामी गरीबी सूचकांक में बिहार राज्य पहले नंबर पर है। अगला क्वेश्चन, धनखड़ मौत मामले में किस ओलंपिक चैंपियन को रेलवे ने अगले आदेश तक निलंबित कर दिया है? तो सुशील कुमार को निलंबित कर दिया है रेलवे ने, सुशील कुमार को। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन कब लागू हुआ था? बारह अप्रैल दो हज़ार पाँच में लागू हुआ था राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य mission. Next question, para swimmer Satyendra Singh Lohiya को प्रतिष्ठित तेंजिंग नोर्गे पुरस्कार कब मिला था? तो उनतीस अगस्त दो हज़ार बीस को मिला था, उनतीस अगस्त दो हज़ार बीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुप्त साम्राज्य का पतन किसने किया था? हूडो ने किया था गुप्त साम्राज्य का पतन, हूडो ने। अगला क्वेश्चन, होलकर स्टेडियम इंदौर की स्थापना किसने की थी? तो उन्नीस सौ छब्बीस में महाराजा यशवंत राव होलकर ने की थी होलकर स्टेडियम इंदौर की स्थापना उन्नीस सौ छब्बीस में।
Next question, Roop Singh stadium में पहला मैच कब हुआ था? बाईस जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी में हुआ था रूप सिंह स्टेडियम में पहला मैच, बाईस जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी में। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्कीस किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद इक्कीस किससे संबंधित है? जीवन के अधिकार से संबंधित है अनुच्छेद इक्कीस, जीवन के अधिकार से। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, मध्य प्रदेश में दो हज़ार बीस में कितने लोग पंजीकृत बेरोजगार हैं? तो तीस लाख लोग हैं मध्य प्रदेश में दो हज़ार बीस में पंजीकृत बेरोजगार हैं ये लोग, तीस लाख लोग। अगला क्वेश्चन, चक्रव्यूह चरुआ मंदिर से संबंधित शिलालेख है। तो मोड़ी लिपि का शिलालेख चक्रव्यूह चरुआ मंदिर से संबंधित शिलालेख है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेघा परमार का संबंध किससे है? मेघा परमार का संबंध किससे है? ये पर्वतारोही है मेघा परमार। अगला क्वेश्चन, विश्व सांख्यिकी दिवस कब गठित किया गया? तो बीस अक्टूबर दो हज़ार दस में गठित किया गया था विश्व सांख्यिकी दिवस। अगला क्वेश्चन, ग्वालियर के मंदिर में कौन सी लिपि लिखी गई है? प्राचीन उत्तरी गुप्त लिपि लिखी गई है, प्राचीन उत्तरी गुप्त लिपि। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल में कितने प्रतिशत ऑक्सीजन उपस्थित है? इक्कीस प्रतिशत ऑक्सीजन है वायुमंडल में, इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि को मापने की इकाई क्या है? तो ध्वनि किस इकाई में मापी जाती है? डेसिबल में मापी जाती है, डेसिमल में ध्वनि को मापा जाता है, डेसिबल। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य की सामान्य स्वास्थ्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? पच्चीस सेंटीमीटर होनी चाहिए, पच्चीस सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन, उत्तक किससे मिलकर बना होता है? तो उत्तक किससे मिलकर बना होता है या फिर किससे मिलकर बनता है? कोशिका से मिलकर बनता है उत्तक, कोशिकाओं से मिलकर। अगला क्वेश्चन, अमीनो अमीनो अम्ल कौन से समूह से संबंधित है? तो एन एच टू और सी डबल ओ एच से संबंधित है अमीनो अम्ल, N H two C double O H से। अगला क्वेश्चन, हृदय कौन से उत्तक से बना होता है? पेशी उत्तक से बना होता है हृदय, पेशी उत्तक से। नेक्स्ट क्वेश्चन, हवा में सबसे प्रचुर घटक कौन सा होता है? नाइट्रोजन होता है हवा में सबसे प्रचुर घटक, नाइट्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कोयले में कार्बन की मात्रा अधिकतम होती है? किस कोयले में कार्बन की मात्रा अधिकतम होती है? एंथ्रेसाइट में कार्बन की मात्रा अधिकतम होती है। एंथ्रेसाइट में चौरानवे से चौरानवे से छियानवे परसेंट कार्बन पाया जाता है एंथ्रेसाइट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, एफ ए टी का पूरा नाम क्या है? एफ ए टी का पूरा नाम फाइल एलोकेशन टेबल है, एफ ए टी का पूरा नाम। अगला क्वेश्चन, एम एस ऑफिस क्या है? तो एम एस ऑफिस क्या है? एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है M S Office, application software.
नेक्स्ट क्वेश्चन, गुप्तकालीन द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के कहलाते थे? रूपक कहलाते थे गुप्तकालीन द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्यूरी किसकी इकाई है? रेडियोधर्मिता की इकाई है क्यूरी, रेडियोधर्मिता की। अगला क्वेश्चन, तानसेन की मृत्यु कहाँ हुई थी? आगरा में हुई थी तानसेन की मृत्यु, आगरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूर की वस्तु साफ दिखाई देती है किंतु पास की वस्तु साफ नहीं दिखाई देती है, कौन सा दोष होता है? दूरदृष्टि दोष होता है। अगर दूर की वस्तु साफ दिखाई दे और पास की वस्तु साफ ना दिखाई दे तो उसे दूरदृष्टि दोष कहते हैं, जिसे हाइपरमेट्रोपिया भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन, भारत के वर्तमान नौसेना अध्यक्ष कौन है? तो एडमिरल आर हरि कुमार हैं वर्तमान में नौसेना अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? जनरल डायर ने दिया था जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश जनरल डायर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, विंध्य और सतपुड़ा पर्वतमाला को जोड़ने वाली मेकल पर्वतमाला कहाँ पर है? अमरकंटक में है, अमरकंटक में है मेकल पर्वतमाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था। गांधी इरविन समझौता पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था। अगला क्वेश्चन, लेपाक्षी चित्रकला किस राज्य से संबंधित है? आंध्र प्रदेश से संबंधित है लेपाक्षी चित्रकला, आंध्र प्रदेश से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? तो जलोढ़ मिट्टी भारत में सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी है, जलोढ़ मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन, झूलन गोस्वामी किस खेल से संबंधित हैं? तो क्रिकेट से संबंधित है झूलन गोस्वामी, क्रिकेट से। दोस्तों एक या दो क्वेश्चन आपके चर्चित खिलाड़ियों से आपके एग्जाम में पूछा जा रहा है। और फ्रेंड्स, इस पर मैंने एक वीडियो बना रखी है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपने उस पूरी वीडियो को देख लिया तो चर्चित खिलाड़ी से कोई भी क्वेश्चन आता है आप उसे ईजिली कर लेंगे, और संपूर्ण वीडियो है चर्चित खिलाड़ियों की। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, भूकंप की कौन सी तरंगें पृथ्वी पर सबसे पहले पहुंचती हैं? तो प्राथमिक तरंगें पृथ्वी पर सबसे पहले पहुंचती हैं, भूकंप की भूकंप की तरंगें, प्राथमिक तरंगें। नेक्स्ट क्वेश्चन, उज्जैन में सबसे पहले शून्य का उपयोग किसने किया था? ब्रह्मगुप्त ने किया था उज्जैन में सबसे पहले शून्य का प्रयोग, ब्रह्मगुप्त जो कि एक गणितज्ञ थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानीपत की पहली लड़ाई बाबर और किसके बीच लड़ी गई थी? तो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच लड़ी गई थी, पंद्रह सौ छब्बीस में लड़ी गई थी बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच पानीपत की पहली लड़ाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में रेगुर मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? तो रेगुर मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? काली मिट्टी है दूसरा नाम रेगुर मिट्टी का, काली मिट्टी। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में ताजमहल कहाँ पर स्थित है? भोपाल में स्थित है मध्य प्रदेश में ताजमहल, भोपाल में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, रावण की पत्नी का संबंध कहाँ से है? मंदसौर जिले से है रावण की पत्नी का संबंध, मंदसौर जिले से। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का पहला बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? तो सतपुड़ा टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश का पहला बायोस्फीयर रिजर्व है Satpura tiger reserve. Next question, computer के पितामह किसे कहते हैं? एकदम लल्लू क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था, कंप्यूटर के पितामह किसे कहते हैं? चार्ल्स बेबेज को कहते हैं कंप्यूटर के पितामह, चार्ल्स बेबेज को। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में साक्षरता दर सबसे ज़्यादा किस जिले में है? तो सबसे ज़्यादा साक्षरता दर जबलपुर की है, इक्यासी पॉइंट एक परसेंट है साक्षरता दर मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले की। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे छोटा बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? तो असम का डिब्रू सैखोवा सबसे छोटा बायोस्फीयर रिजर्व है भारत का, डिब्रू सैखोवा जो कि असम का बायोस्फीयर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैल्शियम कार्बोनेट का सूत्र क्या होता है? ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था। तो C A C O three होता है कैल्शियम कार्बोनेट का सूत्र, सी ए सी ओ थ्री। अगला क्वेश्चन, डब्ल्यू डब्ल्यू टी का फुल फॉर्म पूछा गया था आपके एग्जाम में। वर्ल्ड वाइड टेक्नोलॉजी होता है डब्ल्यू डब्ल्यू टी का फुल फॉर्म। इसके अलावा आपके अगले एग्जाम में पूछ सकता है डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म, इसका फुल फॉर्म होता है world wide web. Next question, laptop किस प्रकार का कंप्यूटर है? तो लैपटॉप एक नोटबुक कंप्यूटर है, notebook computer. Next question, British Bharat के अंतिम वायसराय कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन थे ब्रिटिश भारत के अंतिम वायसराय, लॉर्ड माउंटबेटन। अगला क्वेश्चन, जल को शुद्ध करने के लिए किस तत्व का उपयोग किया जाता है? तो जल को शुद्ध करने के लिए किस तत्व का उपयोग किया जाता है? क्लोरीन का उपयोग किया जाता है जल को शुद्ध करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, गैल्वेनीकरण करने पर किस धातु की परत चढ़ाई जाती है? जिंक की परत चढ़ाई जाती है गैल्वेनीकरण करने पर, जिंक की परत। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीन्स किससे बने होते हैं? तो जीन्स किससे बने होते हैं? डी एन ए से बने होते हैं, डीऑक्सी न्यूक्लिक एसिड से बने होते हैं। अगला क्वेश्चन, दाब का एस आई मात्रक क्या होता है? पास्कल होता है दाब का एस आई मात्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? बोरी होशंगाबाद जिले में स्थित है, बोरी अभ्यारण्य होशंगाबाद जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तानसेन समारोह कहाँ पर आयोजित होता है? ग्वालियर में आयोजित होता है तानसेन समारोह, ग्वालियर में। अगला क्वेश्चन, भारत और श्रीलंका के बीच कौन सा युद्धाभ्यास होता है? तो भारत और श्रीलंका के बीच कौन सा अभ्यास होता है? स्लाइनेक्स होता है भारत और श्रीलंका के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अनुच्छेद में कृषि को छोड़कर सब पर कर लगाए गए थे? तो अनुच्छेद दो सौ छियालीस को, अनुच्छेद दो सौ छियालीस को। अगला क्वेश्चन, किस देश का कोई लिखित संविधान नहीं है? तो ब्रिटेन का कोई लिखित संविधान नहीं है, ब्रिटेन का कोई भी लिखित संविधान नहीं है। इसके अलावा सऊदी अरब का भी कोई लिखित संविधान नहीं है, सऊदी अरब का। अगला question, Upper Lake Boat Club Madhya Pradesh में कहाँ पर स्थित है? तो Upper Lake Boat Club Madhya Pradesh में भोपाल में स्थित है, भोपाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतपुड़ा की रानी किसे कहते हैं? पंचमढ़ी को कहते हैं सतपुड़ा की रानी, पंचमढ़ी को। अगला क्वेश्चन, तक्षशिला किस महाजनपद की राजधानी थी? गंधार की राजधानी थी तक्षशिला, गंधार की। नेक्स्ट, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में किसका प्रयोग हुआ था? प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में किसका उपयोग हुआ था? वैक्यूम ट्यूब और वाल्व का हुआ था प्रयोग प्रथम पीढ़ी के जो कंप्यूटर बनाए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, गणगौर नृत्य श्योपुर में कब मनाया जाता है? गणगौर नृत्य श्योपुर में कब मनाया जाता है? चैत्र मास में मनाया जाता है, चैत्र मास में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिम्बेक्स सैन्य अभ्यास भारत और किसके बीच होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिम्बेक्स सैन्य अभ्यास बार बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो भारत और किसके बीच होता है? सिंगापुर के बीच होता है, भारत और सिंगापुर के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक अधिकार कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो मौलिक अधिकार अनुच्छेद बारह से पैंतीस के अंतर्गत आता है, अनुच्छेद बारह से पैंतीस के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन, चित्रकूट किस नदी के किनारे बसा हुआ है? चित्रकूट मंदाकिनी नदी के किनारे बसा हुआ है, मंदाकिनी नदी के किनारे बसा हुआ है चित्रकूट। दोस्तों आपके एग्जाम में फुल फॉर्म एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछे जा रहे हैं, फुल फॉर्म के एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछे जा रहे हैं। और अब हम करने वाले हैं जितने भी इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म्स आपके एग्जाम ओरिएंटेड हैं। तो फर्स्ट है रोम। रोम का फुल फॉर्म क्या होता है? रीड ओनली मेमोरी होता है रोम का full form. Next C P U. C P U का फुल फॉर्म आप सभी जानते होंगे, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है सी पी यू का full form. U R U R L का फुल फॉर्म, तो यू आर एल का फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। नेक्स्ट है यू एस बी का full form, universal serial bus होता है यू एस बी का full form. Next virus, virus का full form vital information resource under siege होता है वायरस का फुल फॉर्म। नेक्स्ट है टी सी एस का, टी सी पी का फुल फॉर्म। टी सी पी का फुल फॉर्म क्या है? तो ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल है टी सी पी का फुल फॉर्म। यू पी एस का फुल फॉर्म क्या होता है? यू पी एस का फुल फॉर्म होता है अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई होता है यू पी एस का full form. Very important full form है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है यू पी एस का फुल फॉर्म। अगला है SATA, S A T A. S A T A का फुल फॉर्म क्या होता है? तो serial advanced advanced technology attachment होता है एस ए टी ए का फुल फॉर्म। नेक्स्ट रैम का फुल फॉर्म क्या है? तो रैंडम एक्सेस मेमोरी है रैम का फुल फॉर्म।
नेक्स्ट है एस एम पी एस का full form, switched mode power supply होता है एस एम पी एस का फुल फॉर्म। सी डी का फुल फॉर्म क्या होता है? कॉम्पैक्ट डिस्क होता है सी डी का full form. Next D V D का फुल फॉर्म क्या होता है? डिजिटल वर्साटाइल डिस्क होता है डी वी डी का फुल फॉर्म। नेक्स्ट है सी सी आर टी का फुल फॉर्म, तो कैथोड रे ट्यूब होता है सी आर टी का फुल फॉर्म। अगला डी ई सी का full form digital equipment corporation होता है D E D E C का full form digital equipment corporation. Next S A P का full form system application and products होता है एस ए पी का full form. Next P N G का फुल फॉर्म क्या होता है? पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स होता है पी एन जी का फुल फॉर्म, और ये इमेज का एक्सटेंशन होता है पी एन जी इमेज का। इनपुट आउटपुट डिवाइस से आपके एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछा जा रहा है। तो इनपुट डिवाइस कौन कौन से होते हैं अब हम वो जान लेते हैं। तो इनपुट डिवाइस में कीबोर्ड है, optical pen, joystick, scanner, barcode reader, ये सारे के सारे इनपुट डिवाइस हैं। इसके अलावा आउटपुट डिवाइस कौन कौन से हो जाते हैं? हेडफोन्स, इस headset, screen, laser printer, plotter, inkjet printer और स्पीकर, ये सारे के सारे आउटपुट डिवाइस हैं। इसके अलावा आपके एग्जाम में ये भी पूछ लेता है ये भी पूछ लेता है कि कौन कौन से इसमें इनपुट और आउटपुट डिवाइस हैं। तो इनपुट आउटपुट डिवाइस कौन कौन से होते हैं? Digital camera input output device होता है। इसके अलावा pen drive, touch screen, C D D V D, webcam और फैक्स, इसके अलावा मोडेम, ये सारे के सारे इनपुट और आउटपुट डिवाइस दोनों तरह से काम करते हैं। ये इतने इनपुट और आउटपुट डिवाइस दोनों तरह से काम करते हैं और ये सारे के सारे आउट इनपुट डिवाइस हैं। इसके अलावा ये आउटपुट डिवाइसेस हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए और कमेंट करके हमें बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसे लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।